हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। Home chef Reshma Khan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाएंगे हम रूमाली रोटी और mutton Shami kabab बनाएंगे। बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी सा रेसिपी है। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। हमने लिया है यहाँ पर एक कुकर। कुकर में डालेंगे हम 250 ग्राम जितना मटन लिया है, अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है मटन को। और लेंगे एक कटोरी जितना चना दाल, इसको धोकर रख लिया था हमने, भिगोकर नहीं रखा है, डायरेक्ट डालेंगे इसमें धोकर। और लेंगे एक तेज़पत्ता, एक इलायची, तीन लौंग और थोड़ा सा शाही ज़ीरा और काली मिर्च पाउडर लेंगे दरदरा कुटा हुआ, उसको डालेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़े के बनते हैं। और डालेंगे आठ से दस लहसुन की कली, दो इंच जितना अदरक, एक बड़ा सा प्याज लिया है जो रफली चॉप कर लिया है, उसे डालेंगे हम। देखिए सभी कुकर में डालकर अब इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून जितना नमक। नमक डालने के बाद इसमें डालेंगे हम दो टेबलस्पून जितना तेल डालेंगे। डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी सा बनता है, आप कभी भी बना के खा सकते हो। और डालेंगे आधा ग्लास जितना पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है आपको, सिर्फ दाल और गोश्त गल जाए इतना काफ़ी है। पूरा दाल को गलाना नहीं है। ढक्कन लगाकर चार से पाँच सीटी आने तक वेट करेंगे हम। तब तक हम रूमाली रोटी का आटा लगा लेंगे। मैंने डेढ़ कप जितना आटा लिया है मैदा, और आधा कप लेंगे गेहूं का आटा। ये परफेक्ट मेज़रमेंट है, इसी तरह से बनाइएगा आप। डेढ़ कप जितना मैदा लिया है, हाफ कप लेंगे हम गेहूं का आटा, एक आधा टीस्पून लेंगे नमक और लेंगे एक टेबलस्पून जितना चीनी, दो टेबलस्पून डालेंगे ऑयल, तेल डालेंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। रूमाली रोटी तो बहुत ही बढ़िया सा बनता है, जो आप जो बाहर मिलता है वैसे ही आप बना सकते हो, जो restaurant style है। लुकफाम दूध लेंगे हम, फ्रिज का दूध नहीं लेंगे। और दूध थोड़ा थोड़ा डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। पूरा एक कप दूध परफेक्ट मेज़रमेंट है, पूरा एक कप लगेगा। ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं डो बनाना है, मीडियम बनाना है आपको। देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा दूध डालकर। इसको लास्ट में डालेंगे हम। देखिए पूरा दूध लग गया है एक कप जितना, और इस तरह से अच्छे से मसल लेंगे। इसको साइड पर रखेंगे आप।
और लेंगे जो रोटी बेलते हैं ना, वो लेंगे और इसके ऊपर डालकर दोनों हाथों से अच्छे से मसल मसल कर इसको देखिए इस तरह से मसल लेना है, ताकि जब भी हम रूमाली रोटी बनाएं फटे नहीं और श्रिंक भी नहीं होगी। इस तरह से देखिए, इस तरह से दोनों हाथ से कम से कम आपको 10 मिनट तक करना ही है इस, इस तरह से। बहुत ही सॉफ्ट बनकर आटा तैयार होगा। देखिए इस तरह से दोनों हाथ की मदद से अच्छे से आटे को इस तरह से मसल लेंगे। 10 मिनट हो चुका है इस तरह से, और इसको रेस्ट पे रखेंगे साइड पे। कम से कम आपको आधा घंटे के लिए तो रखना ही है। गीला कपड़ा इस तरह से डाल के आधे घंटे के लिए साइड पे रख देंगे। कुकर की सीटी हो गई है। चलिए अब इसको चेक कर लेते हैं। गैस को कर देंगे बंद। देखिए प्रेशर पूरा निकल गया है। गोश्त और दाल बहुत ही अच्छे से गल चुके हैं। देखिए मटन भी हमारा पक चुका है। इधर पे लेंगे हम सूखे मसाले, 2 टेबलस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर लिया है, हाफ टेबल स्पून लेंगे हल्दी पाउडर, 1 टेबल स्पून लेंगे गरम मसाला, 1 टेबल स्पून लेंगे धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून लेंगे ज़ीरा पाउडर। इन सभी को इस मटन के अंदर डालेंगे। चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मटन अभी भी गर्म है तो आराम से मिक्स हो जाएगा। अब इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। देखिए दाल इतना ही आपको गलाना है, पूरा गलाना नहीं है, वरना आपके शामी कबाब ऑयल में जाते वो फट जाएंगे। चलिए ठंडा हो चुका है। इधर पे लिया है एक मिक्सी जार, मिक्सी जार में डालेंगे। बहुत ही आसानी से रेसिपी है, बहुत ही झटपट और बन जाती है। खाने में बहुत ही दुगना सा टेस्ट है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। बिना पानी डालिए ग्राइंड करना है इसको, थोड़ा भी पानी नहीं डालना है हमें। देखिए इस तरह से बहुत ही थिक सा बना लेंगे हम पेस्ट, बिना पानी डाले ही। दूसरा बैच भी मैंने ग्राइंड करके रख लिया है, चलिए उसको भी निकाल लेते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम एक मीडियम साइज़ का बारीक सा प्याज लिया है, चॉप कर लिया है, एक हरी मिर्च और थोड़ा सा फ्रेश धनिया लिया है, उसको ऐड करेंगे। आप इधर पे नमक चेक करके डाल सकते हो, मैंने परफेक्ट डाला था तो मैंने एक्स्ट्रा नहीं डाला है।
देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों हाथ की मदद से हम शामी कबाब का शेप देंगे। थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। ऑयल लगाने के बाद इतना सा मीडियम साइज़ का लेके एक शामी कबाब बना के दिखाएंगे। देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से बन जाती है शामी कबाब। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी सा था, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसी तरह से शामी कबाब सब बनाकर रख लेंगे। बहुत ही आसानी से कबाब बन जाती हैं। तो एक प्लेट में सभी बनाकर रख लेंगे। चलिए सभी को मैंने शामी कबाब बनाकर रख लिया है। अब हम इसको साइड पर रखेंगे और लेंगे दो टेबलस्पून जितना नमक और आधा ग्लास पानी डालकर इसको एक घोल बना लेंगे। जो हम कढ़ाई के ऊपर डालेंगे ना रूमाली रोटी के ऊपर, उसे यूज़ होगा ये। तो चलिए इसको अच्छे से मिक्स होने देंगे नमक को पानी में। और लेंगे इधर पे एक कढ़ाई, आयरन की कढ़ाई लिया है मैंने, लोहे की। इस तरह से मैंने गैस के ऊपर रख लिया है। थोड़ा सा ऑयल लगाया है उसके ऊपर। अच्छे से कढ़ाई को गर्म होने देना है। देखिए हमारा आटा अच्छे से रेस्ट हो चुका है। अब इसको निकाल कर पेड़े बना लेंगे इसके। देखिए इस तरह से हाथ की मदद से। आप बड़ा हो तो बड़ा बना सकते हो। मैंने मीडियम साइज़ के रूमाली रोटी बनाई है, क्योंकि मेरी कढ़ाई थोड़ी छोटी है तो मैंने उतनी ही बनाई है। वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करिएगा आप मेरे चैनल पर नए हैं तो। देखिए इस तरह से मैंने मीडियम साइज़ के पेड़े बनाकर रख लिया है। इसको भी एक बर्तन में निकाल कर गीले कपड़े से ढक देना है इसे। देखिए इस तरह से, ऐसे ही नहीं छोड़ना है, बहुत जल्द सूख जाएगा। और थोड़ा सा आटा डस्ट करके रूमाली रोटी बना लेंगे। जितना पतला हो सके उतना आप बेलिएगा, फटेगी नहीं आपकी रोटी, बहुत ही बढ़िया सी बन जाती है। देखिए मैंने कितना पतला सा बेला है, बहुत ही पतली सी रूमाली रोटी बनकर तैयार है, थोड़ी भी नहीं फटेगी। देखिए इस तरह से मैंने रख लिया है। कढ़ाई इधर पे गर्म हो चुका है। जो हमें नमक का घोल बना लिया था उसको इस तरह से कढ़ाई के ऊपर डालेंगे। अच्छे से कढ़ाई के ऊपर डालने के बाद इसके ऊपर हम रोटी डालेंगे। कढ़ाई अच्छे से गर्म होने के बाद ही आपको रोटी डालना है।
चलिए कढ़ाई गर्म हो चुकी है, अब रोटी लेकर इसके ऊपर डालेंगे। आप देखकर रोटी डाली पलटिएगा क्योंकि कढ़ाई बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है। आप बनाने में नहीं हो तो आप चिमटे की मदद से, एक स्पून की मदद से आप निकाल सकते हो। इसी तरह से हम निकाल के पलट देंगे। देखिए बहुत ही ज़्यादा सा कढ़ाई गर्म हो चुकी है। तो चलिए इसको इस तरह से पलट देंगे। बहुत ही आसानी से restaurant style बनकर तैयार होगी रूमाली रोटी आपकी। देखिए एक कपड़े की मदद से इस तरह से प्रेस करते हुए अच्छे से साइड से भी पका लेंगे हम रोटी को, अच्छे से सेक लेंगे। अलट पलट कर सेकने के बाद देखिए कितनी सॉफ्ट हमारी रूमाली रोटी झटपट वाली बनकर तैयार है। खाने में तो दुगना सा टेस्ट है ये। इसको साइड से अच्छे से सेक लेंगे। चलिए इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। देखिए रूमाली रोटी का शेप दे देंगे। अब इसको एक कपड़े के अंदर अच्छे से रख देंगे। चलिए एक और मैंने बना लिया है, उसको भी पलट देंगे एक कपड़े की मदद से। बहुत ही झटपट और आसानी से रेसिपी है। आपकी पहली बार में टूट चुकी है तो कोई टेंशन की बात नहीं, दूसरी बार तो आपकी परफेक्ट बनना ही बनना है रूमाली रोटी। देखिए इस तरह से अच्छे से अलट पलट कर सेक लेंगे। चलिए रूमाली रोटी तो हमारी बन चुकी है। अब शामी कबाब को फ्राई कर देंगे। इधर पे लिया है एक पैन। पैन गर्म होने के बाद इसमें दो टेबलस्पून जितना तेल डालेंगे। हमें शैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी हमारे मसाले सब कुक हो चुके हैं, मटन दाल वगैरह सब कुछ। कबाब से हमने पहले से बना कर रख लिया था। चलिए इसको तेल ऑयल गर्म होने के बाद इसमें ऐड डालेंगे एक एक कर कर। बहुत ही आसानी सी रेसिपी है ना। मेरे चैनल पर ऐसे ही बहुत ही इजी रेसिपी और आसानी सी रेसिपी आपको देखने मिलेंगे। बहुत ही झटपट वाली, बिना झंझट के घर के मसालों से आप बना सकते हो आराम से। देखिए एक तरफ गोल्डन ब्राउन होने के बाद एक स्पैचुला की मदद से इस तरह से पलट देंगे।
सभी शामी कबाब को पलट दिया है। कितना बढ़िया सा रंग है और खाने में तो बहुत ही दुगना सा टेस्ट है। मैं आप चाहे तो अंडा भी डाल सकते हो, मैंने नहीं डाला है अंडा। चलिए सर्व कर लेते हैं। ये दूसरा बैच भी मैंने फ्राई कर लिया है, इसको भी अब निकाल लेंगे। गैस को कर देंगे बंद और सर्व कर लिया है प्याज और नींबू के साथ रूमाली रोटी। और देखिए शामी कबाब बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंशाल्लाह ऐसे रेसिपी के साथ नई वीडियो के साथ बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.